Savi ने छोड़ दिया हमेशा के लिए भोसले हाउस और Savi को Ishan से हुई हमेशा के लिए नफरत। दोस्तों, यहाँ पर Savi को हो जाती है Ishan से सच्ची मोहब्बत और अपने प्यार का इजहार करने के लिए वो Ishan के कॉलेज जाती है। ऑफिस के अंदर वो सारा डेकोरेशन करती है और जैसे ही Ishan को प्रपोज करती है तो Ishan जो है उसको एक घुमा के थप्पड़ मार देता है और साथ ही साथ वो Savi की बहुत सारी बेइज्जती भी करता है। और ये सब सुनने के बाद Savi की जिंदगी में मानो सब कुछ खत्म ही हो जाता है। Ishan जो है Savi से थप्पड़ मारने के बाद ये कहता है कि ये सब तुम्हारे दिमाग में आया कहाँ से, तुम ये सब सोच भी कैसे सकती हो। उसके बाद जो है Savi अपने पाँव पैदल जो है भोसले हाउस की तरफ निकल जाती है। रास्ते में वो जो है बहुत सोचती है कि आखिर Ishan सर ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। फिर आखिरकार उसे जो है ठोकर लगती है और फिर उसे समझ आता है कि नहीं, अब मुझे सिर्फ अपने लक्ष्य पर ही ध्यान देना है। घर आकर जो है Savi बहुत ज़्यादा अपसेट रहती है। उसके बाद जो है शिखा Savi से पूछती है कि आखिर ऐसा क्या हुआ, क्या तुम्हारे और Ishan के बीच में कुछ भी ठीक नहीं है। जिसके बाद जो है Savi जो है थोड़ी बहुत बातें जो है वो शिखा को बता देती है, जो कि Ishan की सारी बातें जो है वहाँ पर Savi शिखा को बताती है। यह सारी बातें चिन्मय दादा भी सुन लेते हैं और जिसके बाद जो है चिन्मय दादा Ishan को जाकर बहुत बुरा भला कहते हैं और उसे समझाते हैं कि आखिर तू ये ऐसा कैसे कर सकता है, Savi इतनी प्यारी लड़की है तो उसके साथ ऐसा कैसे कर सकता है। उसके बाद जो है Ishan को रियलाइज़ होता है कि उसे Savi को थप्पड़ नहीं मारना चाहिए था। जिसके बाद जो है Ishan आकर Savi से सॉरी कहता है, लेकिन फिर जो है Savi उससे बात तक नहीं करती और उसे कहती है कि अब मुझे आपसे आपसे अब मुझे कोई बात नहीं करनी है। और यहाँ पर उसे जो है Ishan से बहुत ज़्यादा नफरत सी हो जाती है और उससे बात तक नहीं करती। वेल दोस्तों, क्या यहाँ पर Ishan और Savi के बीच में सब कुछ अब ठीक हो पाएगा? आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। चाहते हुए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि टीवी सीरियल से जुड़ी हर छोटी बड़ी न्यूज़ यार हम आपके लिए सबसे पहले लाते हैं।